आज जो चल रहे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में चल रहे हैं। हम्म, तो पहला क्वेश्चन है, चंपारण सत्याग्रह के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला क्वेश्चन है, गांधी जी ने भारत में पहली बार भूख हड़ताल की तकनीक का इस्तेमाल किया। दूसरा है, राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण क्षेत्र के किसानों की समस्या को देखने का अनुरोध किया था। एक और दोनों सही या न तो एक और न ही दो। तो इसका आंसर दो नंबर है। इसका आंसर क्या है? दो नंबर कि राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण क्षेत्र के किसानों की समस्या को देखने का अनुरोध किया था। फिर अगला है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में। बहत्तर प्रतिनिधि बम्बई में दिसंबर में मुलाकात की थी। अगला क्वेश्चन है, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बम्बई के गोकुल दास तेज प्रताप संस्कृत महाविद्यालय में की गई, जिसमें 72 प्रतिनिधि ने उपस्थित थे। आईएनसी के संस्थापक एलन एक्टो ऑक्टेवियन ह्यूमस ह्यूम ने ह्यूम थे। इसकी स्थापना मुंबई में हुई थी। इसका गठन तब हुआ जब भारत के सभी रियासतों और प्रांतों के बहत्तर प्रतिनिधि ने 28 से 30 दिसंबर अठारह सौ पचासी तक बम्बई में बैठक की। आगे, आगे आते हैं। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने कांग्रेस के गठन में अग्रणी भूमिका निभाई। इसके महासचिव के रूप में कार्य किया। कांग्रेस के पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। कांग्रेस के नौ प्रस्ताव पारित किए जो ब्रिटिश नीति में बदलाव और प्रशासन में सुधार की मांग की। कांग्रेस क्या किया? नौ प्रस्ताव पारित किए जो ब्रिटिश नीति में बदलाव और प्रशासन में सुधार की मांग की। Allan Octavian Hume, A A O Hume, इसको क्या बोलते हैं? ए ओ ह्यूम। ह्यूम ने कांग्रेस के गठन में अग्रणी भूमिका निभाई। इसके बाद स्वदेशी आंदोलन में आते हैं। तो स्वदेशी आंदोलन क्या था? ये आधिकारिक तौर पर बंगाल में कलकत्ता टाउन हॉल में 7 अगस्त 1905 में घोषित किया गया। स्वदेशी आंदोलन के दौरान लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय थे। इस आंदोलन के दो मुख्य लक्ष्य थे, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार और स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग। आंध्र प्रदेश में स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता है। आंध्र प्रदेश में जो था ईएमआई है कि आंध्र प्रदेश में वंदे मातरम स्वदेशी आंदोलन को किस नाम से जाना जाता था? वंदे मातरम आंदोलन को वस्तु को नाम से जाना जाता था। और स्वदेशी आंदोलन के दौरान लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय थे। 1909 ईस्वी में यह आंदोलन पूरे देश में फैल गया और लोगों के, लोगों ने विभाजन विरोधी और उपनिवेश विरोधी आंदोलन शुरू कर दिए थे। आगे आते हैं, स्वदेशी आंदोलन के मुख्य प्रमुख लोग कौन कौन थे? बाल गंगाधर तिलक, दूसरा बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, अरविंद घोष, ये चार लोग थे। हम्म, फिर आगे आते हैं। लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय हरियाणा के हिसार ज़िले में स्वदेशी आंदोलन में भाग लिया। उन्हें पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। बंगाल बाल गंगाधर तिलक, लोकप्रिय लोकमान्य तिलक, लोकप्रिय लोकमान्य तिलक के रूप में जाना जाता है। उन्होंने अपनी मराठी अखबार केसरी में अंग्रेज़ों के खिलाफ लेखों की एक श्रृंखला प्रकाशित की। उन्होंने अंग्रेजी में मराठा अखबार भी लॉन्च किया है बाल गंगाधर तिलक ने। आगे आते हैं, आगे क्या है? स्वदेशी आंदोलन भारत में डैश के दौरान हुआ, तो बी नंबर बंगाल विभाजन विरोधी आंदोलन के दौरान हुआ। फिर आगे आते हैं, स्वदेशी आंदोलन 1903 में बंगाल के विभाजन की प्रतिक्रिया के रूप में स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन शुरू हुआ, जिसे औपचारिक रूप से जुलाई 1905 में घोषित किया गया और अक्टूबर 1905 में लागू हुआ। स्वदेशी आंदोलन देश द्वारा बंग, द्वारा बंगाल के विभाजन की घोषणा परिणाम थे, तो दो लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन। आगे आते हैं, बंगाल विभाजन की घोषणा कब हुई? तो आंसर है 19 जुलाई 1905 को। 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन एस्टेब्लिश किया गया। आगे आते हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर ने विभाजन के समय प्रति प्रसिद्ध गीत अमर सोनल बंगला की रचना की, जो बाद में बांग्लादेश की राष्ट्रगान बन गया। ऐसा कहा जाता है कि इस बीच इस तरह के विभाजन का मुख्य उद्देश्य केवल दो समुदाय के बीच दरार पैदा करना था। आगे आते बंगाल के विभाजन की प्रतिक्रिया के रूप में प्रतिक्रिया के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू किया गया? तो बंगाल में जो है स्वदेशी आंदोलन शुरू शुरू किया गया। आगे है असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन क्या है? 4 सितंबर 1920 में महात्मा गांधी द्वारा स्वशासन के उद्देश्य से शुरू किया गया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी के रूप में पूर्ण स्वतंत्रता, पूर्ण स्वराज प्राप्त करने के लिए रोलट एक्ट 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद ब्रिटिश सुधारों के लिए अपना समर्थन वापस ले लिया गया। इस तरीके से विदेशी वस्तुओं और कपड़े, शिक्षा, उपाधियों, उपाधि, उपाधियों, सेवाओं का बहिष्कार एवं दुकानों पर धरना शामिल थे। फिर आगे आते हैं, फिर आगे आते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। 1930 ईस्वी में स्वतंत्रता दिवस के पालन गांधी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया गया। गांधी ने नमक कानून को तोड़ा और ये सभी ब्रिटिश सरकार के अवज्ञा के लिए ही उदाहरण थे। फिर आगे आते हैं, स्वराज पार्टी का गठन किसकी विफलता के बाद आया हुआ है? स्वराज पार्टी का गठन असहयोग आंदोलन के 1920 असहयोग आंदोलन की विफलता के कारण हुआ है।
स्वराज पार्टी का गठन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के सदस्यों के द्वारा विशेष रूप से मोतीलाल नेहरू उत्तर भारत के सबसे प्रमुख वकीलों में से एक थे। राजनीतिक नेता जवाहरलाल नेहरू के पिता हम्म, और चित्तरंजन दास बंगाल के एक राष्ट्रवादी राजनीति द्वारा 1922 के अंत में 1923 की शुरुआत स्थापित कर भारतीय राजनीतिक दल थे। पार्टी का नाम स्वराज शब्द से लिया गया, जिसका अर्थ स्वशासन है, जिसे व्यापक रूप से ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता प्राप्त करने के आंदोलन लागू किया गया था। आगे, पार्टी का प्रथम प्राथमिक लक्ष्य 1923 में नई केंद्रीय विधानसभा का चुनाव लड़ना था। बंगाल का विभाजन किस वर्ष रद्द किया गया? 1911 में रद्द किया गया। 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ। इसका विभाजन लॉर्ड कर्जन ने किया था। विभाजन की घोषणा 20 जुलाई 1905 में की गई थी। विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प्रभाव में आया। बंगाल का विभाजन अंग्रेज द्वारा भारत में फूट डालो और राज करो की नीति का अमल करने का हिस्सा था। बंगाल का विभाजन 1911 में रद्द किया गया था। इसे लॉर्ड हार्डिंग टू ने रद्द किया था। उन्नीस में भारत के विभाजन का एक हिस्से के रूप में दूसरी बार विभाजन हुआ। सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को सविनय स्वदेशी आंदोलन 1905 को, भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942 और सहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 है। लॉर्ड लिटन वायसराय ने, जिन्होंने 1878 में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पास किया, लॉर्ड कैनिंग ने भारत के पहले वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल थे। हम्म, लॉर्ड लिटन कौन थे? प्रेस के लिए 1878 में प्रेस एक्ट ला, लाया था। लॉर्ड डलहौजी भारत के गवर्नर जनरल थे, जिन्होंने अठारह में भारत की पहली रेलवे लाइन मुंबई से थाने तक चलाई थी। लॉर्ड डलहौजी अठारह में मुंबई से थाने ट्रेन चलाई थी। आगे आते हैं, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 ईस्वी में हुई थी। स्थापना का कारण क्या था? सरकार द्वारा मुसलमान के हित की रक्षा की प्रलोभन था। स्वदेशी आंदोलन द्वारा कर्जन द्वारा मुसलमानों के हित के दिया गया बयान। स्वदेशी आंदोलन दौरान ब्लूमफील्ड द्वारा मुस्लिम हित में बयान दिया। मुस्लिम लीग के हुआ था 1906 में। आगे आते हैं, मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग जो था तीस दशमलव तीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ छः को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। स्थान कहाँ हुआ? ढाका में। संस्थापक कौन थे? आगा खां और मोहसिन मुल्क थे। पार्टी का संविधान बनाया वकार उल मुल्क और मोहसिन मुल्क। वायसराय लॉर्ड मिंटो थे।
आगे उद्देश्य क्या था? ब्रिटिश सरकार के प्रति मुस्लिम की निष्ठा बढ़ाना, मुसलमानों की राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना, कांग्रेस के प्रति मुसलमानों की घृणा उत्पन्न करना। 1906 फर्स्ट कहाँ? ढाका। 1907 सेकंड कहाँ? कराची में हुआ। तीसरा अधिवेशन 1908 में अमृतसर में हुआ। 1908 में आगा खां को मुस्लिम लीग के अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। पृथक निर्वाचन की मांग जो 1909 में मार्लो के मार्लो मिंटो के सुधार की स्वीकृति मिली। आगे है मुस्लिम लीग का गठन। इसकी स्थापना कब हुई? 1906 ईस्वी में। आगा खां ढाका के नवाब सलीम मुल्ला, नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में किया गया। हाँ, वकार उल मुल्क मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष थे। इसने बंगाल विभाजन का समर्थन किया, स्वदेशी आंदोलन का विरोध किया और उसने अपने समुदाय के लिए विशेष सुरक्षा समुदाय और मुसलमानों के लिए एक अलग निर्वाचन मंडल की मांग की। मोहम्मद अली जिन्ना 1913 में मुस्लिम लीग की मुस्लिम लीग में शामिल हो गए। 1930 ईस्वी में इकबाल ने फ्रंटियर प्रांत, बलूचिस्तान, सिंध और कश्मीर के संघ का चुनाव दिया। महासंघ के भीतर एक मुस्लिम राज्य के रूप में चौधरी रहमत अली अली ने 1935 में पाकिस्तान शब्द को जरा और बाद में पाकिस्तान शब्द पाकिस्तान और बाद में पाकिस्तान शब्द का आविष्कार हुआ चौधरी रहमत अली ने। मार्च 1940 में मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन हुआ। बंगाल का कौन सा स्वतंत्रता सेनानी ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल विभाजन के खिलाफ लड़ा? तो इसका तीन है विपिन चंद्र। बंगाल का कौन सा स्वतंत्रता सेनानी था ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल विभाजन के खिलाफ लड़ा था? विपिन चंद्र पाल था। अब आगे आते हैं लाला लाल पाल बाल लाल पाल बाल त्रिमूर्ति में विपिन चंद्र पाल एक थे। उन्होंने बंगाल के विभाजन में खिलाफ स्वदेशी आंदोलन शुरू किया। वह ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल के विभाजन के खिलाफ लड़े। वे एक समाज सुधारक थे। स्वदेशी आंदोलन में बंगाल विभाज बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय प्रमुख थे। विपिन चंद्र पाल की क्रांतिकारी विचारों के जनक के रूप में जाना जाता है। 1901 ईस्वी में अंग्रेजी साप्ताहिक पत्रिका न्यू इंडिया का स्थापना की। किसने की थी? विपिन चंद्र पाल ने न्यू इंडिया की स्थापना की थी। आगे आते हैं लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस। भारत उन्होंने भारत के अंतिम वायसराय और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया। वह भारतीय उपनिवेश के प्रथम गवर्नर जनरल थे। भारत की स्वतंत्रता के लिए Dickie Bird plan Dickie Bird plan उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा तैयार किया गया। वे स्वतंत्र अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस उनके कार्यकाल में पारित किया गया। उनके कार्यकाल के दौरान भारत को भारत का पाकिस्तान इन दो उपनिवेशों के रूप में स्वतंत्रता मिली। आगे पहली बार वंदे मातरम भारत का लोकप्रिय गीत बन गया। चार नंबर स्वदेशी आंदोलन।
गदर आंदोलन, गदर आंदोलन, गदर क्या है? सैन फ्रांसिस्को में मुख्यालय में भारतीयों का क्रांतिकारी संघ है। सिंगापुर से संचालित होने वाले राष्ट्रवादी संगठन है। बर्लिन में मुख्यालय के साथ आतंकवादी संगठन है। ताशकंद में मुख्यालय के साथ भारत की स्वतंत्रता के लिए कम्युनिस्ट आंदोलन है। आगे आते ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए गदर आंदोलन उत्तरी उत्तरी अमेरिका में भारतीयों के बीच बीसवीं सदी में आंदोलन था। इसकी उत्पत्ति कैलिफोर्निया में अप्रवासी के संगठन के रूप में साथ हुई, जिन्होंने पहले विश्वविद्यालय के पर, प्रकोप के बाद सोहन सिंह भकना के साथ प्रशांत तट में हिंदुस्तानी कार्यकर्ताओं के अध्यक्ष कहा गया। क्या हुआ कि ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के बाद गदर आंदोलन उत्तरी अमेरिका में भारतीयों के बीच बीसवीं सदी में आंदोलन था। ठीक, इसकी उत्पत्ति कहाँ हुई थी? कैलिफोर्निया के अप्रवासी के संगठन के साथ हुई, जिससे पहले विश्व युद्ध के प्रकोप के बाद सोहन सिंह भकना के साथ प्रशांत तट में हिंदुस्तानी कार्यकर्ता का इसका अध्यक्ष कहा गया। मध्य पंजाब में आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए गदर क्रांतिकारी भारत लौटे थे। ठीक, अब आगे आते हैं। लाला हरदयाल ने लाला हरदयाल ने कट्टरपंथियों के बौद्धिक बौद्धिक कार्यकर्ताओं और अमेरिकाओं के खिलाफ व्याख्यान दिया। निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य गदर आंदोलन के कार्यकर्ता को नहीं था? तो इसमें क्या है? दो नंबर ऑप्शन है, एक दो तीन। इसमें कौन कौन सा है? अंग्रेज अधिकारियों को मारना, ठीक। दूसरा है कौन नहीं था, इसमें दो नंबर है क्रांतिकारी और समाजवाद विरोधी साहित्य का प्रकाशन, ठीक। विदेश में तैनात भारतीय सैनिकों के बीच भारतीय विरोधी भावनाएं जागृत करना, यह भी नहीं था। ये था भारतीय क्रांतिकारियों और ब्रिटिश सरकार के बीच मध्यस्थता, ये सही होगा, लेकिन गलत कौन कौन था? ये नहीं था। क्वेश्चन यही पूछ रहा। आगे आइए, 1915 में अंग्रेज द्वारा गदर आंदोलन को कुचलने के लिए डिफेंस ऑफ एक्ट पारित किया। गदर के आंदोलन में रामचंद्र, भगवान सिंह, करतार सिंह सराभा, बरकतुल्ला और भाई परमानंद की भूमिका थी। गदर आंदोलन का मुख्य कार्यकाल सैन फ्रांसिस्को में था और अमेरिका के शहरों में इसकी शाखाएं खोली गई। कहाँ था गदर? सैन फ्रांसिस्को में था और अमेरिका के शहरों में इसकी शाखाएं खोली गई। गदर आंदोलन को कुचलने के लिए डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट पारित किया गया था अंग्रेज द्वारा 1915 में। गदर के आंदोलन में रामचंद्र, भगवान सिंह, करतार सिंह सराभा, बरकतुल्ला और भाई परमानंद की भूमिका थी। गदर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? अमेरिका में 1913 ईस्वी में। गदर का आंदोलन चरम वीरता, कड़ी मेहनत, परिश्रम की कहानी के रूप में वर्णित है, जिसे दूर तटों पर बसे हर भारतीयों के दिल को छू लिया। गदर आंदोलन के प्रमुख सहभागिता कौन है? भाई परमानंद, विष्णु गणेश पिंगले, सोहन भकना, ये सब है।
गदर आंदोलन का नेतृ नेता कौन थे? ए नंबर लाला हरदयाल थे। निम्नलिखित में से किसने गदर पार्टी की स्थापना की? तो चार नंबर है लाला हरदयाल ने स्थापना की। होम रूल लीग आंदोलन की प्रमुख मांग की क्या थी? दो नंबर ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर प्रभुत्व की स्थिति थी। होम होम रूल लीग ने ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा रहते हुए भारत के स्वशासन की मांग की। यह अंततः पूर्ण स्वतंत्रता की ओर एक कदम था जिसे उन्नीस सौ सैंतालीस में हासिल किया गया। लोकमान्य तिलक और एनी बेसेंट ने आयरिश होम रूल आंदोलन के आधार पर वर्ष 1916 में लॉर्ड हार्डिंग वायसराय के दौरान दो होम रूल लीग आंदोलन की घोषणा की। लोकमान्य तिलक और एनी बेसेंट ने आयरिश होम रूल आंदोलन के आधार पर 1916 में लॉर्ड हार्डिंग के वायसराय शिप के दौरान दो होम रूल लीग की स्थापना की थी। आगे आते हैं। होम रूल लीग आंदोलन का उद्देश्य ब्रिटिश साम्राज्य में भारत के लिए स्वशासन था। तिलक ने स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा का नारा है। तिलक ने न्यू इंडिया का मराठा अंग्रेजी अखबार है। हम्म, केसरी मराठी अखबार से। मराठा किसमें था? अंग्रेजी में। हाँ, और केसरी क्या था? मराठी अखबार था। और एनी बेसेंट का कॉमनवेल्थ होम रूल लीग आंदोलन का अंग था। 1921 में इंडियन होम रूल लीग का नाम बदल के स्वराज सभा रखा गया। इंडियन होम रूल लीग का नाम बदल के क्या गया? 1900 में स्वराज सभा रखा गया। आगे आइए, निम्नलिखित में से कौन भारत में होम रूल लीग की स्थापना आंदोलन नहीं था? तो इसका आंसर एक है, बहिष्कार और धरना नहीं था। और कौन कौन था? एक अखिल भारतीय होम रूल संगठन के बजाय दो अलग अलग होम रूल लीग, चर्चा समूह में पढ़ने और स्थान की भावना, पंपलेट की बिक्री और संचालन। होम रूल लीग आंदोलन दो होम नियम लीग लॉन्च किए गए। हाँ, बाल गंगाधर तिलक ने अप्रैल 1916 में बेलगांव में इंडिया होम रूल लीग की स्थापना की। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की। उनका भारत में स्वशासन प्राप्त करने का समान उद्देश्य था। तिलक गृह शासन आंदोलन महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रांत बरार में स्थित था। बेसेंट का आंदोलन शेष भारत में था। आगे आइए, पूना में होम रूल आंदोलन किसने शुरू किया? तो तीन नंबर बाल गंगाधर तिलक ने। अब एक खेरा आंदोलन, खेरा सत्याग्रह 1918, फसल एक बटे चार के कम होने पर अंग्रेज द्वारा लगान वसूलना। समस्या की थी क्या थी? अंग्रेजों के अकाल संहिता अनुसार यदि फसल का एक चौथाई कम होती तो लगान माफ होगा, से कम होगी तो लगान माफ हो गया। 1918 में अकाल आने के बाद एक बटे चार कम से पैदावार हुआ। कम पैदावार होने के बाद भी सरकार लगान वसूल रहा था। गांधी जी ने पत्र लिखकर बुलाया गया मोहनलाल शंकरलाल ने। हाँ, समस्या की जांच के बाद आंदोलन शुरू हुआ। फैसला जो किसान लगान देने वाले योग्य है वे लगान दे। हम्म, कारण रॉलेट एक्ट आइए 1919 में। इसमें क्या हुआ कि किसान जो लगान देने लोग है लगान दीजिए और जो नहीं देने योग्य है वो नहीं दीजिए।
कारण 1919 में रोलट एक्ट। कारण भारतीय रक्षा अधिनियम समाप्त होने वाले थे। भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों को रोकने हेतु इसके लिए 1917 में सिडनी रोलेट एक्ट की अध्यक्षता में थे। एक समिति, क्रांतिकारी संयंत्रों संयंत्रों का पता लगाना और उसका नियंत्रण करना। भारतीय रक्षा अधिनियम जैसे दूसरा नियम लाना चाहिए। देखिए, रोलट एक्ट कब आया? बारह मार्च उन्नीस सौ पूर्वाधान। राजद्रोह कार्य की आशंका होने पर गिरफ़्तार। गिरफ़्तार व्यक्ति को वकील रखने का अधिकार नहीं होगा। गुप्त अदालत द्वारा फैसला होगा। दोषी व्यक्ति को दो वर्ष तक की सजा होगी। तात्कालिक वायसराय कौन लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। रॉलट एक्ट का विरोध किसने किसने किया? 1918 में कांग्रेस अधिवेशन में रॉलट एक्ट का विरोध पारित किया। 1918 में कांग्रेस महाधिवेशन अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय प्रस्ताव रॉलट एक्ट विरोध था। 1918 में कांग्रेस का पहला विशेष अधिवेशन अध्यक्ष कौन थे? सैयद हसन इमाम। प्रस्ताव रॉलेट एक्ट का विरोध हुआ। कांग्रेस का दूसरा विभाजन हुआ। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की स्वीकृति और स्वीकृति को लेकर था। आइए आगे चलते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड, तेरह अप्रैल 1919 रॉलेट एक्ट के विरोध में गिरफ्तारी को छुड़ाने हेतु रॉलेट एक्ट सबसे ज़्यादा विरोध पंजाब में हुआ। भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों को रोकने के हेतु 4 अप्रैल 2019 को गांधी जी पंजाब में प्रतिबंधित थे। 6 अप्रैल 1919 को साबरमती आश्रम में रॉलेट एक्ट सत्याग्रह की शुरुआत हुई। 7 अप्रैल 1919 सत्याग्रह साप्ताहिक अखबार प्रकाशित। 9 अप्रैल 1900 पलवल में गांधी जी को गिरफ़्तार किया गया। 10 अप्रैल 1919 को डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सतपाल मलिक को गिरफ़्तार किया गया। भारतीय राष्ट्रीय गिरफ़्तार के कारण लोग उग्र होकर कमिश्नर आवास पर गोलीबारी हो गई। कई जगह पर अंग्रेज़ों ने झड़प हुई, जिसमें कुछ महिलाएँ भी मिस शेरवुड चपेट में आ गई थी। 11 अप्रैल 1919 को पंजाब के मार्शल लॉ बनाया गया। माइकल ओ डायर द्वारा, माइकल ओ डायर द्वारा। तेरह अप्रैल 1919 को क्या हुआ? जनसभा का आयोजन हुआ। उपस्थित लगभग बीस हज़ार लोग थे। अध्यक्ष हंसराज था। संस्था स्थान कहाँ था? अमृतसर जलियांवाला बाग चारों ओर ऊँची दीवारों से घिरा हुआ संकीर्ण द्वारा बाग था। सिबुद्दीन किचली और सतपाल को गिरफ़्तार के विरोध में क्या हुआ था? सिफुद्दीन किचलू और सतपाल के गिरफ़्तार के विरोध में। जनरल ओ डायर का आदेश पर गेट पर तोपखाना लगा दिया और गोली दागने का आदेश दिया। भारतीय राष्ट्र कुल कितना आंदोलन चलाया? राउंड गोली चलाया 1650। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उनासी उनासी लोगों की मौत हुई, जिसमें हज़ारों घायल हुए। घटना के बाद डायर का बयान लोगों को रसबख्श सिखाने के लिए यह कार्रवाई की गई। घटना बाद आर डायर ने त्यागपत्र देकर इंग्लैंड भेज दिया गया। घटना बाद ब्रिटिश अखबारों में जनरल आर डायर की प्रशंसा की गई।
घटना के विरोध में टिप्पणी दी। रविंद्रनाथ टैगोर ने सर नाइट उपाधि त्याग दी थी, सम्राट द्वारा 1916 में प्राप्त हुई थी। सरोजनी नायडू ने केसर हिंद की उपाधि त्याग की 1960 में हैदराबाद बाढ़ में योगदान हेतु। शंकर नायर ने कार्यकारिणी परिषद की इस्तीफा दिया। वैलेंटाइन सिरोल ने इसे काला दिन की संज्ञा दी। दीनबंधु एंड्रूज ने इसे जानबूझकर हत्या दी गई और मोहम्मद अली जिन्ना ने इसे कत्लेआम संज्ञा दी। कल से यहाँ तक, यहाँ से करेंगे, आज इतना ही।